नमस्ते गुरुजी, जय गुरुजी महाराज, जय गुरुजी साध संगत जी। Shukrana Guruji Maharaj Da multilingual सेवादार टीम अब सबका स्वागत करती है। आज हमारे बीच में मधु गाबा, मधु गाबा आंटी जी उपस्थित हैं जो कि संगत शेयरिंग करेंगी। आइए हम सब मिलकर उनका स्वागत करें। जय Guru ji Madhu Gaba aunty, please initiate करें। जय गुरु जी।
जय गुरु जी की। गुरु जी को प्रणाम। अंकल आवाज आ रही है?
You are audible aunty. जय गुरु जी।
अच्छा अच्छा, ठीक है। गुरु जी को प्रणाम, सारी संगत को प्रणाम। सबसे पहले सोचा कहाँ कहाँ से था शुरू करूंगी सत्संग, पर बोलना क्या पड़ रहा है। यही कि गुरु जी के यहाँ जो मैं फर्स्ट सत्संग में गई थी, तो मैंने विजय पुष्करना जी के ही घर पे फर्स्ट सत्संग अटेंड किया था। आज ये सुन के बड़ा दुख हुआ कि पुष्करना अंकल के साथ ये सब हुआ। चलो वो गुरु जी की शरण में ही होंगे। और इसके साथ एक और मैं सत्संग ये शेयर करना चाहती हूँ। एक अंकल पहले भी, नागपाल अंकल भी गुरु जी की शरण में ही गए। काफी पहले की बात है, एक बारी गु- उनका एक्सीडेंट हो गया था और न्यूज मिली थी कि गुरु उनका ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया है। अ, ग- अ, तब विजय पुष्करना अंकल, सिंगला आंटी और सारे जो है उनके वो उनका एक्सीडेंट हुआ था, वो गंगा, वो कोई जगह है वहां पर, श्री श्री गंगा ऐसे कोई जगह है वहां पे। तो वो सब वहां पर चले गए थे सुबह सुबह। तो वैसे तो सिंगला आंटी अंकल लंगर बनाते थे, तो उस दिन सुब- सारे पुष्करना अंकल और ये सब वहां चले गए लंगर बनाने के लिए। तो आंटी मुझे किचन में बोल के गए कि मधु सारा तुम काम देख लेना, हम लोग वहां जा रहे हैं। मुझे इतना अच्छा संभालने नहीं आता था, आंटी की गाइड में ही मैं काम करती थी जो भी है। तो ओ, उस दिन आंटी चली गई और बाकी कोई सेवादार ऐसा नहीं था जिसको किचन का काम करने आता हो। सारा आंटी आती थी और आंटी के अंडर करते थे और थोड़ा मुझे आता था। तो जब नागपाल अं- अंकल की मैंने डेथ का ऐसे सुना तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि इतने अच्छे सेवादार गुरुजी कैसे चले गए। जब गुरु अ, गुड़गांवा में फर्स्ट सत्संग गुरुजी की समाधि लेने के बाद फर्स्ट सत्संग शुरू हुआ था, तो नागपाल अंकल मैं मेरे घर आए थे और बोले थे, बोल रहे थे कि हम ना गुरुजी अब चले गए हैं, अ, तो हम एक शाम गुरुजी के नाम ऐसे करके अ, सत्संग शुरू करते हैं, गुड़गांवा में बहुत बड़ा सत्संग करेंगे। तब पुष्करना अंकल भी आए थे और ये फिर गुड़गांवा का सत्संग शुरू हुआ था। तो मुझे ये सब कुछ याद आ रहा था, गुरुजी इतना प्यार करने वाले नागपाल अंकल जिन्होंने फर्स्ट सत्संग ऐसे स्टार्ट किया था घर में आकर हमारे और ऐसे ऐसे बोला था, वो कैसे चले गए इतने प्यार करने वाले। तो ये सब आ रहा था, बड़ी उदास बैठी थी, लंगर बनाने का बड़े मंदिर में थी, लंगर बनाने का मेरा मन नहीं कर रहा था।
कि गुरुजी मैं लंगर कैसे बनाऊं, इतनी प्यारी संगत कैसे चलेगी। जब भी किचन में होते थे ना तो संगत बढ़ जाती थी, तो आके किचन में बोलते थे आंटी पचास चपाती और बनानी है, आंटी सौ चपाती और बनानी है। मैं यही सोची थी अब कौन देख के आएगा बेसमेंट में और ये बताएगा मुझे पचास चपाती बनानी है, सौ चपाती बनानी है। वो सब याद आ रही थी। तो मैंने कहा गुरुजी आज मैं लंगर नहीं बनाऊंगी, आज क्यों लंगर बने, क्या हमेशा लंगर बनता रहेगा? तो ये सब मन में आ रहा था। तो हम सुबह मंदिर तो नाइन थर्टी चले गए थे, तो करते करते ट्वेल्व थर्टी हो गई। हमने लंगर का कुछ स्टार्ट नहीं किया मंदिर में बनाना, बड़े उदास बैठी थी। तो इतने में गुरुजी की ना पूरे मंदिर में फ्रेगनेंस आ गई। अब बिलीव करिए मेरे शोल्डर के आसपास इतनी फ्रेगनेंस आई, गुरुजी ने वो शोल्डर मेरे से चलवाने स्टार्ट किए कि उठ लंगर बना, लाइफ में सब कुछ चलता रहेगा और वो मेरी शरण में है। तो मैंने इधर उधर देखा, सब जगह देखा, कोई भी नहीं था, सिंगल अंकल भी नहीं थे, कोई भी नहीं थे। मैंने कहा रूम में भी कोई स्प्रे नहीं किया, ये कहाँ से इतनी खुशबू आ रही है। फिर उस दिन गुरुजी का लंगर हमने मतलब गुरुजी ने स्टार्ट किया, मैंने आसपास देखा, मेरे शोल्डरों में से बड़ी खुशबू आ रही है, मंदिर के वहां झूले में से बड़ी खुशबू आ रही है, कुटिया के आगे बहुत खुशबू आ रही है। तो हमने गुरुजी को प्रणाम करके यही सोचा कि जो हो रहा है सब गुरुजी की नज़रों में या जो लाइफ में सब होना जरूरी भी होता है, तो ठीक है ये सब काम चलता रहेगा और चुपचाप उठो और लंगर बनाना स्टार्ट करो। फिर इस तरह से लंगर बनाना स्टार्ट किया। आज भी पुष्करना अंकल का जब मैंने सुना तो मैंने सोचा आज सत्संग शायद नहीं होगा, आठ बजे थोड़ी देर पहले तक मेरे पास कोई लिंक नहीं आया था, लेकिन वही गुरुजी का जो होना है वो ये सब भी चलेगा और ये सब भी होगा। मतलब ये एक, एक हमें दुख में ये गुरुजी का सत्संग जो है करने से काफी साथ मिलता है। अब ये मैं बत, काफी बारी बता चुकी हूँ, फिर बताती हूँ गुरुजी की मुलाकात, मेरी फर्स्ट मुलाकात कैसे हुई। बड़े पुष्करना अंकल हैं, उनके घर हम लंगर बना रहे थे। गुरुजी इनके भाई हैं शिव पुष्करना अंकल, वहां मैं लंगर बना रही थी गोवर्धन पूजा का। गुरुजी का नहीं, उस टाइम मैं एपेक्स में गुड़गांवा में रहती थी, वहां लंगर बना रहे थे। लंगर बनाते बनाते मैंने जगह जगह गुरुजी का स्वरूप देखा। और एक बारी मेरे घर कोई गुप्ता अंकल आए थे, उन्होंने गुरुजी के बारे में बताया था कि गुरुजी शिव का रूप है, आप आके ना एम्पायर स्टेट माथा टेक लो। तब मैंने विश्वास नहीं किया था कि मैंने कहा भगवान तो हर जगह होता है, एम्पायर स्टेट में ही भगवान क्यों हो, होगा, और भगवान हम अच्छे होंगे तो भगवान अपने आप मिल जाएगा, भगवान को ढूंढना थोड़ी ना जाना पड़ता है। तो बस उन्होंने गले में लॉकेट दिखाया था और हम चुप हो गए थे। पुष्करना अंकल के घर, शिव पुष्करना अंकल के घर मैंने जगह जगह स्वरूप देखा, तो मैंने कहा ये तो गुरुजी वही हैं और जिनके बारे में गुप्ता अंकल ने बताया था। मैं ऐसे गुरुजी गुरुजी जो उन्होंने बताया था वही सब बातें करने लगी। अब मैं सत्संग कहती हूँ, पहले मैं यही कहूंगी, पहले मैं ये कहने लगी, बातें करने लगी। हम जब बात कर रहे थे, लंगर बन रहा था बालकनी में, पुष्करना अंकल के घर, बड़े पुष्करना अंकल के घर लंगर बन रहा था, बालकनी में थोड़ी सी आग पकड़ गई, तो ऐसे दुपट्टे से बंद की तो बंद हो गई। पुष्करना अंकल ने बोला, शिव पुष्करना अंकल ने बोला, देखो ये गुरुजी ना होते तो कैसे बंद होती है। और उसके बाद बहुत अच्छा लंगर प्रसाद हो गया, गोवर्धन पूजा थी, बहुत अच्छी हो गई। तो हमने कहा चलो आज जाके बड़े मंदिर जाके, ओ, एम्पायर स्टेट जाके देखते हैं कि वो गुरु कैसे हैं और कैसे भगवान है। तो मैं तो गुरु जी के पास सिर्फ, अ, देखने गई थी कि कैसे गुरु होते हैं, कैसे भगवान होते हैं, और मैं वहां पर चली गई, पर वहां का मुझे कोई सिस्टम नहीं पता था। और मैंने पुष्करना आंटी से पूछा आप चलोगे, तो उन्होंने बोला आज हम नहीं जा पाएंगे, कपिल आंटी जा रही है, उनके पीछे पीछे गाड़ी ले लो और तुम, तुम्हें रास्ता पता चल जाएगा। मैं वहां चली गई। जब मैं गुरुजी के वहां गई तो वहां गुरुजी कैबिनेट पे बैठे थे, तो दो आंटियां हाथ पैर दबा रही थी। मुझे बड़ा अजीब सा लगा कि ये सब क्या हो रहा है। तो मुझे, मैं तो कभी ऐसी जगह गई नहीं थी और ना कभी देखा था। सब लोग चुपचाप बैठे हैं। थोड़ी देर में मैं देखती रही, देखती रही, फिर गुरुजी से पूछना चाह रही थी किसी से ये सब क्या है, पर इतने में गुरुजी, अ, रूम में चले गए और चोला चेंज करके आए। जब गुरुजी चोला चेंज करके आए तो बूटा सिंह पैर दबाने लग गया। मैंने कहा अरे यहाँ तो बड़े-बड़े लोग भी आते हैं, अब बूटा सिंह पैर दबा रहा है। तो मुझे लग रहा था कि ये गुरु वो तो नहीं है जैसे मैं टीवी न्यूज में देख, एक दो बारी मैंने देखा पड़ा, तो मेरे लिए, मेरे मन में गुरु के लिए बिल्कुल वो नहीं था कि सब ऐसे ही होते हैं। तो मैंने कहा ये तो वो तो नहीं है, ये सब हो क्या रहा है। तो मेरा बड़ा मन था कि जाके गुरुजी से पूछूं कि अगर आप भगवान हो तो ये सब क्या हो रहा है, पर सबने मुझे चुप करा दिया, चुप चुप आंटी बोलना नहीं है। तो मैंने कहा मैं तो जाऊंगी। मैंने कपिला अंकल से बोला तो उन्होंने भी बोला चुप। मैं गुरुजी के पास चली गई। मैंने गुरुजी से पूछा गुरुजी आप कौन हो, तो गुरुजी ने ऐसे हाथ से इशारा किया जाने के लिए। फिर मैंने पूछा गुरुजी अगर आप भगवान हो तो देश में इतने पाप क्यों हो रहे हैं, ये सब क्या हो रहा है। मतलब बड़े सारे एक क्वेश्चन थे, भगवान मिलेंगे तो ये पूछूंगी। मैं गुरुजी से पूछने लगी। गुरुजी हर बात में तेज तेज हाथ हिलाने लग गए जाने के लिए। तो मेरे आंखों में थोड़े आंसू आ गए कि ये सब क्या हो रहा है। और इतने में, अ, वहां पे लंगर स्टार्ट हो गया, मैट लग गई, मेरे हस्बैंड भी थे, मेरे बच्चे भी थे, ये स्टार्ट हो गया। और सिंगला अंकल भी थे। सिंगला अंकल ने मुझे बड़ी तेज डांटा, की लोड़ सी आंटी आंदे ही पुछन लगी है, इजी अप्रोच है तो अपने आप नूं की समझदी है, गुरु कोलों तू पुछदी है, तू कौन हो, हैं, तो बैठ आंटी लंगर कर। ऐसे बहुत तेज अंकल ने डांटा। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा। मैंने बच्चों को उठा दिया, हस्बैंड को उठा दिया। मैंने कहा ऐसी जगह हम लंगर नहीं करते जहां ऐसे पाप होता हो। मैंने ऐसा गुरुजी से क्या पूछा, मैंने तो गुरुजी से यही पूछा है ना, तुम कौन हो और इतने धरती पे पाप क्यों हो रहे हैं, तो इसमें गुस्सा होने की क्या बात है। तो मैं बहुत रोई, बहुत रोई, और बच्चों को और हस्बैंड को उठा के बाहर चले गए। हमने कहा हम लंगर नहीं करेंगे, यहाँ तो पाप हो रहा है। आ, उसके बाद रोते रोते बाहर चले गए। तो सिंगला अंकल ने कपिल आंटी बोला ये किसके साथ आई है, तो लो- कपिल आंटी अंकल को भी डांट दिया कि इनको सिखा के नहीं लाते कि गुरु के पास कैसे आना है। तो वो आंटी भी बाहर आके थोड़ा सा रोने से लग गई, उदास से हो गई। तो ऐसे हम उस दिन बहुत रोए, रोते रोते गुड़गावा से, ओ, एम्पायर स्टेट से गुड़गावा अ, गाड़ी में रोते रोते घर चले गए। इतनी रोई, इतनी रोई। और मैं अपने हस्बैंड को बोल रही थी मैंने ऐसा क्या गलत किया कि मुझे इतनी डांट पड़ गई, ऐसी डांट तो मुझे कभी नहीं पड़ी। तो मेरे हस्बैंड ने बोला ठीक है आज के बाद हम नहीं आएँगे, अम, हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि छोटे छोटे बच्चों को हम लेके आ जाएँ। तो हम घर चले गए। हम घर चले गए और अ, बहुत सर हैवी हो रहा था कि ये सब क्या हुआ, बहुत सोच रही थी ऐसे। तो थोड़ी देर में ऐसे हस्बैंड ने बोला चुपचाप सो जा। और फिर मैंने देखा मेरे घर में पूरी, मुझे नहीं पता था गुरुजी की खुशबू भी होती है, किसी ने गुरुजी के बारे में इतना तो कुछ बताया ही नहीं था। पूरे घर में फ्रेगनेंस ही फ्रेगनेंस आने लगी, खुशबू आने लग गई। मैं उठी, हर रूम में देखा कहाँ से आ रही है, कहाँ से आ रही है। ऐसा लग रहा था बहुत सारे गुलाब मेरे आगे बगिया रख दी गई है। तो मैं बड़ी हैरान बहुत कि कहाँ से खुशबू आ रही है, कहाँ से खुशबू आ रही है। इतने में मैंने देखा गुरुजी सामने आ गए। तो मैंने कहा गुरुजी आप? तो फिर उन्होंने ये भी दिखाया, गुरुजी भी आगे सामने, और उससे पहले अ, बड़े मंदिर में जो शिवलिंग है वो दिखाया, शिव का वो जो पौंड है वो भी दिखाया, कभी शिवजी बैठ रहे हैं, कभी गुरुजी बैठ रहे हैं, और जटाइयों से पा- सारा अमृत आ रहा है। तो उम, ये सब दिखाया और मेरे को थोड़ा शांत किया। फिर इतने में गुरुजी आगे, मैं खड़ी हो गई। मैंने कहा गुरुजी आप? तो कहने लगे हाँ। तो गुरुजी ने बोला ये ले, ये पी ले। तो मैंने कहा ये क्या है? कहते पी के तो देख। मैंने पिया, मैंने कहा गुरुजी आहा, गुरुजी ये तो बहुत मीठा है, और दो ना, और दो ना। मैं गुरुजी के पीछे पड़ गई। तो गुरुजी कहते हैं बस तेरे लिए अब इतना ही बहुत है। बस उसके बाद मैंने अपने हस्बैंड को बोला और हस्बैंड ने बोला मुझे सोने दे, और मैं भी सो गई, बहुत मीठी अच्छी नींद आ गई। बस अगले दिन जब मैं उठी तो फिर जो है अपने मंदिर में जैसे माता की फोटो थी, हनुमान की फोटोज थी, स्वरूप थे, तो अपनी ओम जय जगदीश हरे आरती करती थी। तो उसके बाद पता नहीं क्या हो गया, मैं ये गाना गाने लग गई। आज तक मैंने कभी गाना नहीं गाया, तुमसे मिलकर ना जाने क्यों और भी कुछ याद आता है, आज का अपना प्यार नहीं है, जन्मों का ये नाता है, ये गाना गाने लगी।
तो ऐसे गुरुजी से अ, मतलब डेली घर में रोज ऐसे खुशबू आती थी। मुझे ये भी नहीं पता था मेरे घर से आती है, डेली खुशबू आती थी। मैं सोसाइटी में पूरा घूमती रहती थी कि ये कहाँ से खुशबू आ रही है, ये कहाँ से खुशबू आ रही है। तो कुछ समझ नहीं आता था। एक दिन पड़ोस में मैं पहुंच गई तो उन्होंने बोला आज तो संडे है, हे भगवान कोई भी नहीं नहाया हमारे घर में, तू अगरबत्ती का पूरा पैकेट ले जा, रोज तू आ जाती है। फिर ऐसे ऐसे पता चलते चलते पुष्करना आंटी भी हमारी सोसाइटी में रहती थी, वो मेरे घर आए। तो मेरे घर आए तो उन्होंने बोला मधु ये तो गुरुजी की खुशबू है और गुरुजी के यहाँ तुझे जाना चाहिए। तो मुझे फिर पुष्करना आंटी पे थोड़ा अच्छे लगते थे, अच्छे लोग थे और विश्वास था। तो मैंने कहा ये अगर गुरुजी के बारे में कह रहे हैं तो गुरुजी फ्रॉड नहीं होंगे, सही होंगे। काफी उन्होंने गुरुजी के बारे में बताया। तो मैंने कहा अच्छा मैं जाऊंगी। तो फर्स्ट सत्संग मैंने फिर उनके घर, विजय पुष्करना आंटी के घर सत्संग अटेंड किया था। तो फिर हम उसके बाद गुरुजी के पास जाने लगे। तो गुरुजी ने अपने स्कूल में एडमिशन देना था या जोड़ना था, तो उसके बाद गुरुजी ने बहुत मिरेकल दिखाए, जैसे कभी अमृत दिखाया और कभी एक दिन अ, गणेश जी की स्वरूप के वहाँ बड़े मंदिर में मैं बैठी थी। तो मैं फर्स्ट डे बड़े मंदिर गई थी उस दिन, और मेरे हस्बैंड नहीं गए थे, बेटी को लेके गई थी। तो अपने हस्बैंड की वेट कर रही थी और उस टाइम मंडे को सिर्फ मंदिर खुलता था और फंक्शन पे खुलता था, रेगुलर नहीं था। तो मंदिर नहीं खुलता था। तो हम सैटरडे या संडे मंदिर गए थे सिर्फ देखने के लिए कि मंदिर, बड़ा मंदिर कहाँ है और कैसे है। तो हस्बैंड की वेट कर रही थी, तो वहां जहाँ गणेश जी का स्वरूप है उसी के सामने जो थल्ली सी स्टैंड सा बना है, वहां हम बैठे वेट कर रहे थे। तो मेरी बेटी उस टाइम सिक्स इयर्स की थी, बोलती है मम्मा ये गणेश गणेश भी नहीं पता था, उसने बोला मम्मी ये मूर्ति है ना, बोल रही है मैं गुरुजी का बेटा हूँ, गुरुजी मेरे पापा हैं, मैं गुरुजी का बेटा हूँ। तो बार बार मेरे पास आए और बार बार ये बोले। तो मैं उसको बोले, मुझे नहीं कुछ दिखाई दे रहा था ना सुनाई दे रहा था, तो मैं उसको बार बार बोल रही थी चुप हो जा, ऐसे नहीं बोलते। कहती नहीं मम्मा ये बोल रही है और ये बार बार हंस रही है, बोल रही है मैं गुरुजी का बेटा हूँ। तो मैंने उसको चुप करा दिया और अपने हस्बैंड की वेट करने लग गई। फिर थोड़ी देर में सिंगला अंकल आए। सिंगला अंकल ने बोला आंटी मंदिर बंद हो रहा है चलो। तो मैंने कहा अंकल मैं अंधेरा होने वाला था, सर्दियों के दिन थे। तो मैंने कहा अंकल मैं तो अपने हस्बैंड की वेट कर रही हूँ, वो आएंगे तो मैं चली जाऊंगी। तो उन्होंने बोला यहाँ कहाँ आएंगे, आ, उनको बोलना एम्पायर स्टेट आ जाएंगे, वहीं मिल लेंगे, और चलो मंदिर हो, बंद हो रहा है तो तू मेरे साथ चल गाड़ी में। तो सिंगला अंकल ने अपने साथ गाड़ी में बिठाया और गुरुजी के पास ले गए। तो गुरुजी के पास ले गए तो उन्होंने जब गुरुजी पूरी गाड़ी में गुरुजी का सत्संग करते रहे। सत्संग करते करते उन्होंने बताया तेनू पता है गुरुजी कहते हैं गणेश जी ना मेरा पुत्र हैगा। तो मैं हैरान हो गई, मैंने कहा अच्छा ये तो मेरी बेटी भी कह रही थी कि ये गणेश की मूर्ति बोलती है मैं गुरुजी का बेटा हूँ। तो ऐसे गुरुजी ने जोड़ना था तो गुरुजी ऐसे मिरेकल दिखाने लगे, कभी फोटोज बोलने लग गई, कभी उसमें से अमृत आने लग गया, कभी बार बार गुरुजी की खुशबू आने लग गई। इतना गुरुजी ने दीवाना कर दिया, इतना दीवाना कर दिया कि जब देखो हम मंदिर आना, दिन में एक बारी आ जाए, दो बारी आ जाए, गुड़गांव से कैसे आ जाते थे मुझे नहीं पता। आज तक पास हुए मंदिर जाने के लिए इतना सोचते थे, तो गुरु गुरुजी ने कैसे कदम बढ़ाए, जब देखो एक कदम घर पे होता, एक मंदिर में होता। तो ऐसे एक बारी फिर हम गोल्डन टेंपल जा रहे थे, दस दिन छुट्टियां ली थी, तो न्यू ईयर आने वाला था, तो विंटर की छुट्टियां मिली थी, हस्बैंड ने ली थी। और तो गुरुजी का ये मैसेज आया मेरे पास कि तुम दसों दिन तुम मंदिर आओगी, अ, मंदिर बड़े दिन न्यू ईयर के लिए खुला हुआ है और वहीं आओगी। तो हम गोल्डन टेम्पल की टिकट हमने कैंसिल करवा दी और दसों दिन हम मंदिर जाते रहे, मंदिर जाते रहे। हमें मंदिर बहुत अच्छा लगता था। तो इतना इतना अच्छा लगने लग गया, इतना गुरुजी से मन लगने लग गया, इतनी खुशियां मिलने लगी, ऐसा लगा कि जैसे अपना बहुत अच्छा फार्म हाउस, बहुत खोई हुई, मतलब बहुत मतलब कोई चीज मिल गई है, खुशी मिलती थी। झूमने, जो मैं कभी लाइफ में इतनी हंसती नहीं थी, इतनी सीरियस रहती थी, मतलब इतनी सीरियस तो नहीं, मतलब जो एक हंसी सी आने लगी, एक खुशी सी मिलने लग गई। तो गुरुजी के मंदिर में जब देखो मुझे हंसी आती, खुशी मिलती, मैं गाना गा देती थी बीच बीच में। फिर एक दिन अ, बड़े मंदिर के पास जहाँ गाड़ी पार्क होती है वहाँ फंक्शन होना था, तो गुरुजी का ये मैसेज आया, बाहर के गार्डन जो है आज वो साफ करना है, बड़ा मंदिर नहीं करना, गार्डन साफ करना है। तो हम लोग वो अ, साफ करने लगे, वहां बड़े बड़े पत्थर थे, पता नहीं मुझे क्या हुआ, तो बस ऐसे याद आई तो मैं ऐसे गाने गाने लगी, मैं कि यार बनाना नहीं चाहे लोग बोलियां बोले। वहां इतनी फ्रेगनेंस आई, इतनी फ्रेगनेंस आई, बीस पच्चीस संगत थी, बहुत फ्रेगनेंस आई। पुष्करना आंटी भी वहीं पे थी, तो पुष्करना आंटी ने मुझे बोला, मधु जब देखो गुरुजी को बुला तो लेती है, हैं गुरुजी समाधि में होंगे तो उनको क्यों डिस्टर्ब कर रही है, ऐसे नहीं याद करते कि उनको बुला बुला के सीटियां मार मार के याद करते हैं। तो मैंने कहा आंटी मुझे नहीं पता था, मैं गुरुजी को डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी, मैं गुरुजी से माफी मांग लेती हूँ अगर वो डिस्टर्ब है तो हो गए हैं, समाधि में है तो। तो मैंने ऐसे कहा गुरुजी मुझे माफ कर दो, गुरुजी आप अपना ध्यान लगाओ। तो ऐसे फिर उसके बाद वो खुशबू चली गई। तो ऐसे गुरुजी से इतना प्यार हो गया और गुरुजी का मतलब इतना ज्यादा हो गया, और हर गुरुजी मन की बात सब सुन लेते थे, और ऐसे ही उम, बहुत अच्छा लगने लग गया। ऐसे एक दिन मैं बताती हूँ कैसे उन्होंने मन की बात सुनी। एक दिन हम गुड़गांवा से एम्पायर स्टेट गाड़ी में जा रहे थे, दो संगत की आंटियां थी, मेरे अंकल थे और मैं थी। तो गाड़ी में ये बात करते हुए जा रहे थे, आज अ, हम ना कभी अ, अंकल और मेरे अंकल और आंटियां बात कर रही थी, हम गुरुजी की यहाँ सीडी बहुत अच्छी अच्छी चलती हैं, हम बंगला साहब या शीशगंज गुरुद्वारे जाके ना ये सीडी वहीं पे मिलेंगी, हम ले आएंगे। तो हमने बोला हाँ, गुरुजी ने एक दिन हमें बोला था कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ तुम्हें यहीं मिलेगा, हम तो कहीं नहीं जाएंगे। तो मेरे हस्बैंड और आंटियां कहने लगे ये आंटी तो बहुत ज्यादा वो है और गुरुजी के यहाँ तो सीडी मिलती नहीं है और हम जाके ले आएंगे। मैंने कहा आप चले जाना, मैं नहीं जाऊंगी। तो कहने लगे फिर ठीक है, तू वेट कर, तू बुढ़ी हो जाएगी, तुझे गुरुजी के यहाँ सीडी नहीं मिलेगी। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, वेट कर लूंगी, गुरुजी के यहाँ एम्पायर स्टेट में ही शब्द सुन लूंगी, पर मैं जाऊंगी कहीं नहीं। मैं किसी को मना नहीं करती, कोई मंदिर गुरुद्वारे उन सबको मैं नमस्कार करती हूँ कि ऐसे इतने बड़े मुझे गुरु मिले, और जो भी मंदिर या गुरुद्वारा आता है मैं सर झुका देती हूँ, लेकिन मैं जाऊंगी मैं कहीं नहीं। तो उसके बाद हम लोग एम, एम्पायर स्टेट चले गए। एम्पायर स्टेट से जब हम वापस आने लगे, आज्ञा लेके चप्पल पहन रहे थे, तो इतने में सिंगला अंकल आए और मुझे सीडी दे दी। मेरे हस्बैंड भी हैरान हो गए, अरे आज ही तुम्हें सीडी मिल गई, अभी तो हम गाड़ी में ही कह रहे थे। तो मैंने कहा देखो गुरुजी गाड़ी की भी बातें सारी सुन लेते हैं, उनको कुछ कहने की जरूरत नहीं है गुरुजी को, और वो उनको सब पता है कि हमारे मन में क्या है, किसको क्या देना है नहीं देना। तो उन- बिन बोलिया सब कुछ जानदा। तो ऐसे ही एक बारी और क्या हुआ, एक बारी अ, मेरा बेटा डीपीएस स्कूल में पढ़ता है, एक बारी एक बच्चे का बहुत गंदा एक्सीडेंट हो गया था, इतना गंदा एक्सीडेंट हो गया था। तो उसके फादर आर्मी में थे और उनके फादर की डेथ हो गई थी, तो अ, आर्मी में ही। तो स्कूल में अनाउंस किया गया कि इनकी, इस लड़के का बहुत ज्यादा पैसे खर्च होंगे, जो एक्सीडेंट हुआ है, जो हेल्प इसकी कर सकता है करो, क्योंकि इनके फादर नहीं है। तो जब ये अनाउंस हुआ और मेरे बेटे ने उसको देखा, इतना ब्लड आया और इतना गंदा एक्सीडेंट हुआ, तो वो घर आके बहुत रोया, मम्मा मम्मा शांतनु का ना ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया है और आप जाके हेल्प करो, तो स्कूल में अनाउंस हुआ है। तो हम मैंने उसको बोला कि हम क्या हेल्प कर पाएंगे, फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड वो भी बड़ी मुश्किल से देंगे, तो पा-, पापा से पूछूंगी, तो उनका तो बहुत खर्चा है। तो वो बार बार पूरी रात सोया नहीं और बोलता रहा मम्मी हेल्प करो। तो मैंने कहा अच्छा मैं गुरुजी के पास जाके ना गुरुजी से पूछूंगी। तो उसके बाद हम एम्पायर स्टेट चले गए। तो एम्पायर स्टेट चले गए तो बस यही था कि गुरुजी से बात नहीं करनी, गुरुजी मन की बात सब समझते हैं। तो मैं मन ही मन में ये सोच रही थी गुरुजी उसको ब्लेस कर दो ना, उसके फादर भी नहीं है और उसका बहुत बुरा एक्सीडेंट हो गया है, गुरुजी कैसे करूं। तो गुरुजी ने इतने में बोला, तेज बोला कि गुरुजी ने बोला कि ओनू ना मंडे नू वड्डे मंदिर लेके आई। मैंने कहा गुरुजी ये तो मुझे बोल रहे हैं क्या। अ, फिर मैंने ऐसे मन में बोला गुरुजी मंडे को मंदिर, बड़े मंदिर लेके आऊं, वो आएगी क्या, क्योंकि उसको मैं जानती भी नहीं थी, वो तो स्कूल में अनाउंस हुआ था। गुरुजी ने तेज बोला हाँ वो आएगी। फिर मैंने मन में बोला गुरुजी वो आएगी तो आप तो बड़े मंदिर में आते ही नहीं हो मंडे को, आप तो फंक्शन पे आते हो। तो गुरुजी ने बोला मैं भी आवांगा, मेरी बड़े मंदिर की ब्लेसिंग है। हैं, तो मैं फिर मेरे को बिल्कुल जब गुरुजी ने बोला ना मैं भी आवांगा, तेज बोला, और मेरी बड़े मंदिर बड़ी ब्लेसिंग है, मंडे नू ओनू लेके आई। तो फिर मैं समझ गई गुरुजी मुझे कह रहे हैं और मेरी बातों का आंसर दे रहे हैं। हम वो गुड़गांव में सुशांत स्टेट में रहती हैं, तो उनके घर उनका एड्रेस मैंने लिया और ढूंढ स्कूल से निकलवाया, एड्रेस लिया और उनके घर पहुंच गए। और मैंने उनको बोला गुरुजी ना कह रहे थे हम हमारे ऐसे ऐसे गुरुजी हैं और आपके बेटे को ब्लेस करेंगे। और मैंने उनको थोड़ा सा गुरुजी का सत्संग सुनाया और मैंने बोला मंडे को ना आप हमारे साथ ना बड़े मंदिर चलना और हमारे गुरुजी भी आएंगे। तो ये कह के वो भी तैयार हो गए। मतलब हर कोई फर्स्ट टाइम तैयार भी नहीं होता, जबकि उनके बेटे को सारा प्लास्टर चढ़ा हुआ था, वो बेटे को ले जाने के लिए तैयार हो गए। तो मैंने कहा ठीक है, मैं मंडे को फोर ओ क्लॉक आप गाड़ी लेके आपके सोसाइटी के बाहर आ जाऊंगी, वहां पर नीचे, तो आप ले आना बेटे को। तो वो अपने बेटे को लेके आ गया, हम चले गए। हम जब मंदिर जा रहे थे बड़े मंदिर, तो मेरे को थोड़ा सा धक धक भी लग रहा था। मैंने बड़े कॉन्फिडेंस से तो कह दिया कि गुरुजी बड़े मंदिर आएंगे, ये फोर्टीन मई की बात है टू थाउजेंड सेवन की। तो बड़े मंदिर गुरुजी आएंगे, पता नहीं आएंगे नहीं आएंगे, गुरुजी ने कहा तो था मैं मैं भी आवांगा उन्होंने ब्लेस करांगा। तो हम पहुंच गए लेके और उसको बड़े उससे कह रहे थे हमारे मंदिर गुरुजी मंदिर में आएंगे, तुम्हारे बेटे को ब्लेस करेंगे। हम जब वहां पहुंचे, सच में गुरुजी वहां आए हुए थे, सुधा आंटी भी आई हुई थी और गुरुजी वहां पे बैठे और काफी संगत और भी थी बीस पच्चीस। तो गुरुजी ने उस दिन हमें मतलब ये सोचो कि आठ बजे मंदिर बंद हो जाता है मंडे को, उस दिन गुरुजी ने हमें साढ़े नौ बजे तक अपने पास पूरा टाइम फोर थर्टी या फाइव ओ क्लॉक से लेके नाइन थर्टी तक बड़े मंदिर में बिठाए रखा, प्रसाद दिया, फिर उसको भी प्रसाद दिया, गुरुजी ने उसको ब्लेस किया।
और फिर एक दिन, और फिर उस टाइम एक आंटी आई हुई थी, तो उसने गुरुजी को बोला, गुरुजी मुझे तो आपके पास आए हुए सिर्फ छह महीने हुए हैं। तो गुरुजी ने बोला ना, इस तरह नहीं कही था, तेरा मेरा तो जन्मों आता है, तो इसलिए आ, कभी किसी से नहीं पूछना, कभी किसी को नहीं कहना कि मुझे आए हुए दो इतने साल हुए हैं, इतनी वो हुए हैं, अपनी ब्लेसिंग कम कर देते हो। हाँ, हमेशा ये बोलो कि हमारा जन्मों का नाता है। तो ऐसे गुरुजी ने बहुत प्यार से बिठाया। तो वो दिन याद आता है कि कितना मतलब प्यार दिया, कैसे बिठाया, कैसे ब्लेस किया। तो ऐसे ही फिर खुशबू का बताती हूँ। ऐसे गुरुजी की अ, अच्छा, फिर उसके कुछ टाइम बाद गुरुजी ने अ, समाधि ले ली। समाधि के वाले दिन हम बहुत रोए, बहुत रोए कि ये सब क्या हुआ, हम तो सब कुछ छोड़ के गुरुजी के पास बैठे थे। तो मेरे पास समाधि लेने से पहले ये भी गुरुजी की मर्जी होगी, दो कैसेट आई। मैं किसी के पास कैस गई थी, वो गुरुजी के पास आते नहीं थे, वो सरदार जी हैं, तो उनके यहाँ ना सुखमनी और बहुत अच्छे अच्छे अ, वो चलते हैं, उनका भी एक सत्संग ही है। तो उन, उनके पास गई। वो जब गुरुजी फिजिकल रूप में थे ना, तो वो उनको ना बहुत प्रॉब्लम हो गई थी सर उनको, तो उनकी वो उनकी जॉब भी छूट गई थी। वो मुसलमान में लैंग्वेज में बोलते थे, छमिया कभी क्या, किसी के हाथ नहीं आते थे। तो उनकी वाइफ बहुत परेशान होती थी। कहती, एक दिन मेरे हस्बैंड को बोला कि पप, पप्पू बोलते हैं कि घर पर ना, पप्पू मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे मतलब इतने पैसे लग गए हैं और मेरे हस्बैंड की जॉब भी चली गई है और ये हाथ भी नहीं आते, तो मेरे बच्चों की एजुकेशन के बहुत खर्चे हैं, तो अब मैं कहाँ जाऊँ, भाई से भी मैं नहीं मांग सकती रोज रोज, तो मेरा बड़ा मकान है 200 गज का, उसको बेच के मुझे छोटा ले दे, मेरे पास पैसे आ जाएँगे और मैं अपने बच्चों की एजुकेशन भी पूरी कर लूँगी। तो मैंने उनको बोला हमारे ना एक गुरुजी हैं, हम आपको गुरुजी के पास ले जाते हैं। तो वो हमें अ, पहले तो वो तैयार नहीं हो रहे थे क्योंकि सरदार जी हैं और उन्होंने और सरदारनी है, उन्होंने अमृत चखा हुआ है, वो गुरुद्वारे के अलावा कहीं जाते नहीं अमृत। फिर मैंने उनको सारा समझाया, वहाँ सारी गुरुबानी चलती है, गुरु नानक का भी वो है। तो वो थोड़ा अ, इतने दुखी हो रहे, इतने परेशान हो रहे, ऐसा कुछ नहीं है मंदिर या कुछ भी नहीं है, तो ये एक है महापुरुष है। तो वो तैयार हो गए। आप बिलीव करेंगे, उनको जब लेके आए तो दो चार लोग पकड़ के लेके आए, वो हाथ ही नहीं आ रहे थे। तो जैसे ही हम एम्पायर स्टेट पहुँचे, अंदर घुसे, गुरुजी बैठे हुए थे कैबिनेट पे। गुरुजी ने बहुत तेज बोला, दफा हो जा, इतनी तेज बोला कि वो जो उनकी वाइफ है बहुत रोई।
कि मैं इतनी दुखी पहले थी और गुरुजी ने इन्होंने इतनी तेज डांटा, दफा हो जा। तो हमने उनको समझाया कि गुरुजी की डांट का मतलब भी कल्याण होता है, तुम वो मत करो। तो रोते रोते उन्होंने लंगर किया और वो घर चले गए। और यही कहते रहे कि मैं पहली बार आई और मुझे इतना डांट दिया। तो मैंने कहा, मैं हम यही समझती रही कि देखो उन्होंने कोई पैसा ले नहीं लिया, कोई लोग होते हैं ठगते हैं, इतना पैसा लेते हैं, इतने हवन बताते हैं, उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। एक डांट से ही अगर कोई ठीक हो जाता है, कल्याण हो जाता है, तो क्या हुआ। तो बट उनको कुछ समझ नहीं आ रही थी, वो चले गए उनको। बट मुझे ये लग रहा था कि गुरुजी ने जो डांटा है तो उनके भले के लिए डांटा है। चले गए। उसके बाद वो सिक्स इयर्स से ठीक नहीं थे। इवन वो अमृतसर गोल्डन टेम्पल टेंपल भी सिक्स मंथ सेवा करके आए थे, तब भी वो ठीक नहीं हुए थे। तो उसके बाद वन मंथ में ही वो ठीक भी हो गए और जॉब भी करने लग गए। फिर अ, मैं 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 उनके घर गई, फिर जब वो जॉब भी करने लग गए, ठीक हो गए, तो मैंने कहा देखो दीदी, अ, अ, अब ना हम गुरुजी को thank करने जाते हैं, आपके हस्बैंड ठीक भी हो गए और जॉब भी करने लगे हैं। बट उनको वही नाराजगी थी कि गुरुजी ने उनको ये क्यों बोला दफा हो जा। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं मैं थकी हुई हूँ, तो मेरी बेटियों को ले जा, बेटी को ले जा, बेटे को ले जा, मैं नहीं जा रही। तो मैं उनकी बेटी और बेटे को ले गई। उम, पर मैंने उनको फिर बेटी और बेटे को कुछ गुरुजी के बारे में नहीं बताया। हम गुरुजी के पास सिर्फ ले गए क्योंकि मुझे लग रहा था कि गुरुजी ने ठीक कर दिया तो एक छोटी सी बात पे इतने नाराज किस लिए है। तो फिर अ, उसके बाद जो है मैं गुरुजी के पास जब एम्पायर स्टेट के लिए गाड़ी पार्क की तो हमने वो गली में पार्क की थी, बाहर जगह नहीं मिली थी, एक छोटी सी गली में नाली सी थी, वहां पार्क की थी। जैसे ही वहां पार्क की, पूरी वहां फ्रेगनेंस से सारा भर गया बाहर उतरते ही गाड़ी से, और फ्रेगनेंस ही फ्रेगनेंस, इतनी खुशबू आ रही थी। तो उनकी बेटी का नाम इंशा है, तो वो बोलने लगी अ, मामी, मुझे मामी बोलती है, मामी ये खुशबू कहाँ से आ रही है, इतनी खुशबू, यहाँ कोई बुके वाला बैठा है। तो वो सारी साइड देखने, क्या हम गुरुजी के लिए कोई बुके लें। तो उसने सारा देखा, इधर उधर जाने लगी, करी कोई बुके वा, बुके वाला तो कोई नहीं बैठा, कोई फ्लावर वाला भी नहीं बैठा, पता नहीं ये कहाँ से खुशबू आ रही है। पूरे रास्ते वो यही करती रही, पता नहीं अभी भी खुशबू आ रही है, यहाँ तो गंदी सी नाली है। तो मैं मैं चुप रही, मैंने कहा ये तो गुरुजी की खुशबू है। फिर हम गुरुजी के पास पहुंच गए। तो गुरुजी के पास पहुंचे तो वो बचपन से ही ना गुरुद्वारे में, वो गुरुद्वारा सरदार जी हैं, तो वो बाजा बजाती है, उसको सारे शब्द आते हैं सारे, और वो भजन वो गुरुजी के वो भी गाती है सारे जो शब्द कीर्तन है वहां पे गुरुद्वारे में। तो वो जो गुरुजी के यहाँ जो चल रहे थे वो सारे गा रही थी साथ साथ, और गुरुजी उसको कंटिन्यू देखते जा रहे थे, देखते जा रहे थे।
अ, ने- वो जब वो घर पहुंची नेक्स्ट डे उसने बताया उसको, मतलब सीए अभी कर रही थी और उनका मैं बताया था हाथ भी काफी टाइट था, ये था, अभी एक साल ही हुआ था, उसको जॉब ऑफर आ गया और कुछ टाइम बाद वो यूएसए चले गई और इतना अच्छा उनके साथ हो गया। तो ऐसे गुरुजी के पास एक बारी कोई एक बारी भी आता है कई बारी, तो गुरुजी किसके क्या कनेक्शन है, कैसे कल्याण कर देते हैं। उसके बाद वो कभी नहीं आए मैंने देखा, बट उनकी बेटी का, उनके उनके घर का कितना गुरुजी ने एकदम से कल्याण कर दिया और उनको पता भी नहीं चलने दिया, इतना ज्यादा जैसे पता चलता है। तो ऐसे गुरुजी ने ब्लेस किया। और अ, मतलब गुरुजी ने इतना प्यार दिया, इतना प्यार दिया, कैसे कहूँ कहूँ। अब गुरुजी के जब देखो मन करता है कि भजन सुनूं और खुशबू आती है तो बहुत अच्छा लगता है। ए, एक बार की बात बताती हूँ, जन्माष्टमी से दो दिन तीन दिन पहले मैं वैसे तो गुरुजी के ही भजन सुनती हूँ, तो एक दिन ऐसे सुन रही थी तो कृष्ण के भजन आ रहे थे बड़े अच्छे अच्छे। तो मेरा मन किया कि पूरा दिन मैं कृष्ण के भजन सुनती रहूं, सुनती रही सुनती रही। तो घर में भी एक हल्की हल्की खुशबू आ रही थी, ज्यादा नहीं, थोड़ी थोड़ी आ रही थी। पर ये लगा कि शायद साथ वालों ने तुलसी के यहाँ पे अगरबत्ती जलाई होगी, उनकी होगी। आ, फिर मैं यही कह रही थी गुरुजी क्या मैं ठीक कर रही हूँ, मैं आज कृष्ण के भजन सुन रही हूँ पर मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है, इतना अच्छा लग रहा है, आज आपके शब्द नहीं सुन रही। चलो ये कहते कहते शाम हो गई, हल्की हल्की खुशबू आती रही। उस दिन बहुत बारिश भी आई रात को। तो हम दस बजे के आसपास, नाइन थर्टी टेन ओ क्लॉक के आसपास मैं और मेरे हस्बैंड दोनों वॉक करने अ, गुड़गांवा में अपने वॉक वॉक करने गए। तो वॉक करने गई तो ऐसे मैंने कहा कि एक ना संगत ना यहाँ पे शिफ्ट हो रही है, वो मुझे किसी सत्संग में मिली थी, चलो उनके यहाँ जाके देखते हैं वो शिफ्ट हुए नहीं हुए हैं। तो ऐसे बातें करते करते मैं उनका घर ढूंढते हुए अ, अपनी सोसाइटी में ढूंढते हुए घूम रही थी, जा रही थी। जब मैं ढूंढ रही थी तो वहां पर इतनी फ्रेगनेंस शुरू हो गई, इतनी फ्रेगनेंस शुरू हो गई, फिर एकदम जैसे धुएं उठते हैं, झोंके पे झोंके, झोंके पे झोंके। फिर मैंने अपने हस्बैंड को नहीं बो- बोला, आप बस ऐसे पेड़ देखने लग गई कि यहाँ कोई गुलाब का पेड़ तो नहीं है, अ, कोई अगरबत्ती तो नहीं है, होती गुरु जी की है पर पता नहीं क्या है हमें, फिर उसी में पड़ जाते हैं। पर फिर मेरे हस्बैंड जब तक दो लोग ना बोले तो ऐसा लगता है कि मुझे सही सही में ही उन्हीं की खुशबू आ रही है। तो थोड़ी देर में मेरे हस्बैंड कहते हैं, अरे तुझे एकदम कितनी ज्यादा गुलाबों की खुशबू नहीं आ रही? मैंने कहा हाँ मुझे तो थोड़ी देर से आज सुबह से आ रही थी, अब तो बहुत ज्यादा आ रही है, ऐसे झोंके पे झोंके आ रहे हैं। तो हम गली में ही घूम रहे थे, इतने झोंके आए, इतने झोंके आए। तो थोड़ी देर में मेरे हस्बैंड तो कभी ऐसे दीवाने नहीं हुए, कभी ऐसे गाना नहीं गाया, तो हम आगे आगे घूमते रहे। उस दिन मेरे हस्बैंड इतने दीवाने हो गए। फिर वहां पर ना एक गार्ड की चेयर पड़ी थी, तो ऐसे ना अ, बोलते हैं यहाँ गुरुजी बैठे हैं, और ऐसे ना चेयर पे नीचे जमीन पे माथा टेक के ना, और ऐसे ऐसे माथा टेकने लगे और गाना गाने लगे।
इतने दिन आज इतने दिनों के बाद गली में एक चाँद निकला। तो मैंने कहा अरे आपको क्या हो गया, डांस गा रहे हो, गाना गा रहे हो? कहते नहीं आज मतलब मैं, वो मुझे पहले पागल बोलते थे, उस दिन मैंने उनकी पागलपंती देखी कि कैसे वो गाना गा रहे हैं और कैसे वो चेयर पे माथा टेक रहे हैं और कैसे इनको क्या हो गया है। तो गुरुजी अपने कैसे पागल कर देते हैं, कैसे गुरुजी की खुशबू है। सबसे बड़ी बात आज भी वो खुशबू आती है। गुरुजी ये एहसास दिलाते हैं कि वो कहीं नहीं गए। हमेशा वो गुरुजी कहते थे love my soul, love my soul. हम हमेशा गुरुजी के शरीर से प्यार करते रहे। अच्छा तो लगता है गुरुजी का वो रूप देखना, वो रंग देखना, क्योंकि हम जब सोसाइटी में रहते थे ना, हमारी सोसाइटी से छह सात लोग सत्संग में गुरुजी वहाँ एम्पायर स्टेट जाते थे। तो जब एम्पायर स्टेट जाते थे तो मैं बैठी रहती थी और पूछती थी आज गुरुजी ने कौन से चोला पहना था, आज गुरुजी कैसे लग रहे थे। कभी वो कहते थे ब्लैक पहना, कभी कहते थे पिंक पहना, कभी मोव पहना, आज गुरुजी बड़े अच्छे लग रहे थे। तो गुरुजी का वो फिजिकल रूप बहुत अच्छा लगता है, वो गुरुजी का तैयार होना। <laughs> गुरुजी खुद ही कई बारी कई संगत को कहते थे मैं कैसा लग रहा हूँ, सोहना लग रहा हूँ ना। <laughs> तो फिर जब गुरुजी खुद ही पूछते थे तो हमें भी कितना अच्छा लगता है कि वो गुरुजी का मतलब इतना सुंदर बदन, इतना सुंदर रूप, इतना सुंदर रंग, उस भगवान को कैसे संवारूं, कैसे देखूं, बस उन्हीं को ही याद करूं, वही ही रूप याद करूं। गुरुजी ने तो हमेशा बोला लव my soul, soul के साथ हमें तो उस शरीर से भी प्यार हो गया, तेरे बदन से जो खुशबू आए। तो ऐसे बहुत गुरुजी से प्यार हो गया। और एक बार की और बात बताती हूँ। हाँ, ऐसे हम गुरुजी के पास बहुत आने लगे, जाने लगे। तो मम्मी मेरी बोलती थी क्या गुरुओं के चक्कर में पड़ गई है, तुझे पता है गुरु कैसे होते हैं। तो मैंने मम्मी से बोला नहीं मम्मी, मम्मी के बारे में, मम्मी को हमेशा गुरुजी के बारे में बताती थी पर उनको विश्वास नहीं होता था। एक दिन टीवी पे मूवी आ रही थी कलयुग का रामायण, मैं देख रही थी, तो वो ना मुझे गुरुजी से रिलेटेड लगी। उसमें उस होता है कि हनुमान नीचे उतर के आते हैं, भगवान उसको बोलते सब कुछ देखना है पर बताना नहीं है मैं कौन हूँ। ये लगा कि गुरुजी भी एक शिव रूप में नीचे आए हैं, उन्होंने सब कुछ देखना है पर बताना नहीं है वो भगवान है। तो मैंने मम्मी को बोला मामा कि मम्मी यहाँ, मैं गुड़गांव में थी, मम्मी अपना फरीदाबाद या रोहिणी में, एक ब्रदर फरीदाबाद रहते हैं, एक रोहिणी में, तो पता नहीं कौन से घर में थे, मुझे ये याद नहीं है। तो मम्मी वहां पर थी, तो मैंने मम्मी को फोन किया, मम्मा दूरदर्शन पे ना मूवी आ रही है, आप ना वो देख लो कल।
शिव है और वो धरती पे आए हैं, उसमें बिल्कुल वही रिलेटेड लग रही है। मैंने ये कह के फोन रख दिया दिया। थोड़ी देर में मेरी मम्मी का फोन आया कि तू अ, बच्चों ने उठाया, तो उन्होंने बोला मम्मी क्या कर रहा है, तो उन्होंने बोला मम्मी टीवी देख रही है। तो मम्मी उन्होंने बोला झूठ बोल रहे हो, तो उन्होंने बोला नहीं मम्मी सच में टीवी देख रही है। तो फिर मम्मी ने मेरे से बात की, मैंने कहा हाँ मम्मी आपको बोला तो है टीवी देख लो। तो मम्मी कहती है मेरे घर में ना ओम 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 आवाजें गूंज रही हैं। तो उन्होंने कहा बोला ना वो भगवान है, आप मानते नहीं हो ना तो आपको मनवाने के लिए सब हो रहा है। तो उस दिन के बाद जो है मैं नहीं जाती थी, जैसे कई बारी तो मम्मी मुझे बोलती थी जा। तो ऐसे मम्मी का विश्वास गुरुजी ने दिलाना था और मुझे भेजना था। तो उस दिन के मम्मी ने मुझे कभी नहीं डांटा कि गुरुजी के वहाँ मत जाओ। बस मैं फिर गुरुजी के पास जाने लगी, आने लगी। और उम, ऐसे ही 2008 की बात है, एक सेवन की बताती हूँ पहले, 2007 की बात है, नवंबर का टाइम था। आ, ट्वें- मैं तो मैच देखती नहीं, बेटा मेरा बहुत मैच देखता है, उसको स्पोर्ट का बहुत शौक है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी मैच आ रहा था 2007 में, तो अम, इंडिया हार रहा था। तो मेरे बेटे ने वैसे ही बोला गुरुजी मैच जिता दो ना। तो गुरुजी की फोटो बोली आज ले मैच जिता देता ना, आज तू भी खुश तो मैं भी खुश, मैच जिता देता ना। मेरा बेटा, मैं घर पर नहीं थी, तो मेरा बेटा ना अ, डर गया कि ये तो फोटो बोल पड़ी है, आज तू भी खुश तो मैं भी खुश, मैं जिता देता ना। भाग के उसने कॉर्डलेस लिया, उस टाइम घर पे कॉर्डलेस था, या मोबाइल फोन नहीं था, और मेरे पास फोन किया। आ, मैं हस्बैंड के साथ ही हस्बैंड के पास फोन किया, मम्मी पापा जल्दी से घर आ जाओ, मैंने तो ऐसे ऐसे बोला गुरुजी मैं जिता दो ना, गुरुजी की फोटो बोल पड़ी, आज तू भी खुश तो मैं भी खुश, ले मैं जिता देता ना। जबकि उसको पंजाबी आती नहीं है और वो फिफ्थ स्टैंडर्ड में था और गुरुजी की कोई ज्यादा बात करता ही नहीं है। तो मैं भागकर हम लोग घर आए, वो बहुत ज्यादा डर रहा था और लिफ्ट के बाहर खड़ा हुआ था। और फिर उसने बाद में देखा, आ, हम आए जैसे ही, तो उसने बोला देखो मम्मा, देखो और वो देखो आसमान है कि जो पूरा शिवलिंग हो रहा था, चारों मिलके एक एक टॉफी खाई। तो ऐसे गुरुजी ने अ, मतलब हर पल ये एहसास दिलाया कि वो हैं, वो आज भी हैं, आज भी सब कुछ सुन रहे हैं, सब कुछ देख रहे हैं। और फिर एक दिन की बात है, 2008 की बात है, मेरी बेटी ने बोला मम्मा भगवान कैसे मिलते हैं, तो मैंने ऐसे बोल दिया आप मंदिर में जाओ, आँखें बंद करो, ध्यान करो, तो भगवान मिल जाते हैं। तो वो बड़े मंदिर में गई एक बारी, तो उसने आँखें बंद की तो वो कहने लगे गुरुजी मैंने आँखें बंद कर ली, अब मिलो आप। तो ऐसे वो कम से कम छोट ज्यादा बड़ी नहीं थी, एट इयर्स या नाइन इयर्स की होगी।
उस टाइम। तो गुरुजी जो बड़े मंदिर में है, पहले तो शिव जी की मूर्ति डांस करने लगी, बहुत ज्यादा ऐसे डांस करने लगी, हिलने लग गई। और गुरुजी जो बड़े मंदिर में चेयर के पास स्वरूप पड़ा है, ब्लैक ब्लैक मफलर पहना हुआ है और वाइट और ब्लैक शर्ट है, अ, उसमें से बाहर निकले और हाथ से लाइट निकली और सारी संगत पे डाली हाथ से लाइट और सारी संगत को ब्लेस करने लगे। तो उसने म, वो उसने आँखें खोली और शिव जी बहुत डांस करने लगी, धरती पे त्रिशूल डाला। उसने कहा क्या हो रहा है, मुझे डर लग रहा है। तो उसने बोला, गुरुजी ने बोला आने वाला टाइम बहुत बुरा है, पूरे वर्ल्ड में कुछ ना कुछ होगा, तो मैं तुम लोगों को ब्लेस कर रहा हूँ। और फिर उसने हम जबकि उसको इतनी सब चीज पता ही नहीं है, तो उसने फिर मुझे बताया। और उसने फिर कोई एक लड़की और आई हुई थी, यूएसए से आई हुई थी, उसको भी बताया। फिर उसने पेन ड्राइव उसके पास था, उसने इसकी ये सारी आवाज जो है टेप की उसने, कि उसने सारा सत्संग सुनाया ऐसे ऐसे कि गुरुजी कह रहे हैं आने वाला टाइम बहुत बुरा है और मैं तुम लोगों को ब्लेस कर रहा हूँ, चिंता मत करो। तो ऐसे गुरुजी ने हमेशा, चाहे फिजिकल रूप में थे चाहे आज के रूप में, हमेशा कितना हमारा ध्यान रखते हैं। और बस गुरुजी हमसे कोई बुरा कर्म भूल के भी मत करवाना कि हम काम बुरा हम करें और आ, पाप आप हमारे धो। गुरुजी बस इतनी शक्ति, मैं आज यही कहती हूँ गुरुजी इतनी शक्ति देना, इतनी शक्ति देना कि जब भी कोई गलत काम हो जाए उस टाइम हमें रोक लेना। और बस इसी के साथ ही अंकल सत्संग समाप्त करती हूँ। जय गुरु जी की अंकल।
जय गुरु जी मधु आंटी।
हाँ जी, हाँ जी, ठीक है।
आंटी बहुत ही बहुत ही भोलेपन से, भोले भाव से, प्यार से आपकी संगत शेयरिंग चल रही है। दस मिनट के लिए आंटी और सुना दो, दस मिनट के लिए प्लीज।
दस मिनट के लिए, अच्छा अच्छा। अच्छा मैं एक और सुनाती हूँ जो मैंने गुरुजी के मुंह से बानी सुनी। गुरुजी एक दिन कह रहे थे, अ, बैसाखी से अगले दिन ना हम बैसाखी तेरह अप्रैल की बैसाखी थी तो फोर्टीन को हम गए। तो क्यों में जब लगे हुए थे तो एक आंटी थी, तो उसको कह रहे थे कल तू नहीं आई सी ना बड्डे मंदिर फंक्शन पे, बड्डे मंदिर आंदे रहा करो। फिर एक अंकल और थे, उनको बोला कल तू नहीं आया सी ना बड्डे मंदिर फंक्शन पे आते रहना, आंदे रहना, जरूर आया करो। और मुझे एक मुझे एक दिन बोला, मैं गुरु उस दिन सिंगला अंकल के साथ जब मैं गई थी तो गुरुजी के पास जल्दी पहुंच गई थी, तब थोड़ी सी संगत थी। तो गुरुजी किसी को कह रहे थे कड़ा पाला है, किसी को कह रहे थे बंदा बन गया है। मेरे को बोला गुरुजी ने गेट नंबर दो पे बैठ। और और एक दिन गुरुजी ये कह रहे थे मंडे को बड़े मंदिर आया करो, मेरी बड़ी ब्लेसिंग है। और एक दिन एक शब्द आ रहा था, तो एक दाढ़ी वाला उनके साथ खड़ा था, गुरुजी मतलब सबके लिए ही होगा। तो गुरुजी वो शब्द कह रहे थे, सुन ध्यान से सुन, सुन ध्यान से सुन। तो ऐसे गुरुजी मतलब शब्द के लिए हमेशा कहते थे ध्यान से सुनो। तो और एक बारी और गुरुजी के पास एक संगत आई थी और वो मतलब कुछ बोलना चाह रही थी, तो मैंने खुद उनको आँखों से देखा, उनको स्वेटिंग हो गई। गुरुजी कहते हैं तेरी वाइफ को कैंसर है। वो फर्स्ट टाइम ही आया था, तो लोटा लेके आया हुआ था, किसी ने बोला होगा लोटा लेके आ। गुरुजी ने बोला लोटा ब्लेस करने दी लोड़ नहीं है, तो उन्होंने कहीं चला की चापलू सब ठीक हो जाएगा। तो गुरुजी ने ये बोला। और एक दिन गुरुजी और कह रहे थे, जितने भी टीवी में आते हैं दे आर फ्रॉड। तो मैंने मन में सोचा, अ, मन में आ गया, मेरे मन तो पता नहीं कहाँ है, अ, तो मन में आ गया गुरुजी अपने आप को तो वो कर रहे हैं और सबको फ्रॉड कह रहे हैं। अ, तो गुरुजी ने बोला और की अ, हिम्मत है तो मेरी तरह कोई कैंसर तो ठीक करके दिखाए। तो फिर मुझे लगा हाँ गुरुजी ना ठीक ही कह रहे हैं, अ, कि कोई भी जो भी आता है कोई कैंसर कोई बीमारी थोड़ी ना ठीक कर सकता है। तो ऐसे गुरुजी ने ये बोला। और और एक और अब सुनाती हूँ। ऐसे गुरुजी की बहुत सारी याद है। पहले मैं गुड़गांवा में रहती थी, फिर मैं पुणे में चली गई, तो बीच में कोविड टाइम आ गया, मुझे बहुत टाइम सत्संग नहीं मिला और गुरुजी का प्रसाद नहीं मिला, हलवा प्रसाद नहीं मिला। तो गुरुजी के लिए मैं बहुत ज़्यादा मिस करने लगी। गुरुजी मुझे वो लंगर नहीं मिला और पुणे में मैं किसी को जानती नहीं थी, तो कोविड टाइम में वैसे ही होता है फिर, तो कोविड के बाद भी थोड़ा सा हर कोई सत्संग नहीं करता था, तो ऐसे बहुत उदास हुई। तो मैं अपने हस्बैंड को कह रही थी मैंने बड़े दिन हो गए हैं गुरुजी का लंगर नहीं खाया। तो मेरे हस्बैंड हमेशा यही बोलते कि गुरुजी का लंगर घर पे बना ले। फिर फिर मैं कहती थी हलवा नहीं खाया, तो कहते थे हलवा घर पे बना ले। एक दिन ना मैं बहुत उदास हो गई, बहुत परेशान हो गई। तो मैंने कहा नहीं, जब भी कहते हो हलवा घर पे बना ले ना, मैं अपने लिए बनाती नहीं हूँ, ना ही बचता है और ना ही वो मजा आता है। संगत के साथ बैठ के ना कुछ अलग ही मजा आता है। तो मैंने कहा नहीं मुझे तो सत्संग में जाना है। तो बहुत टाइम हो गया, कितना टाइम से मैं गुड़गांवा के बाद जब से यहाँ आई हूँ मैं सत्संग में नहीं गई और मुझे पता भी नहीं है पुणे में कहाँ होता है। तो रात को ना दो ढाई बजे मैं बहुत रोई। मैंने कहा गुरुजी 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 गुरुजी, ऐसे मैं रोने लग गई कि मुझे अब कोई नहीं। मैंने अपने हस्बैंड को भी बोला कि अब मुझे तुम मुझ, मुझे मत समझाओ कि ये घर पे हलवा बना ले, घर पे प्रसाद बना लो, मुझे गुरुजी चाहिए, मुझे गुरुजी का सत्संग चाहिए, गुरुजी का हलवा प्रसाद चाहिए। तो ऐसे रात को ढाई बजे मैंने बहुत रोई, बहुत रोते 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 सो गई, गुरुजी गुरुजी करते। तो जब मैं सुबह उठी तो ऐसे मैंने ना अपना मोबाइल खोला तो अ, सत्संग लिखा हुआ था, पुणे में सत्संग है वड़गांव शेरी में, लैंड नंबर टू ऐसे ऐसे लिखा हुआ था। तो मैंने कहा अरे पुणे में सत्संग बड़गांव शेरी लैंड नंबर टू, चलो आज मैं जाती हूँ। तो मैंने हस्बैंड को बोला आज तो मैं जरूर जाऊँगी। तो मेरे मैं मेरे मैंने कहा मुझे उबर कर दो। तो मेरे हस्बैंड ने मुझे उबर कर दी। तो मैं जाने लगी। जब जाने लगी तो पहले तो पूरे घर में हलवे की खुशबू आने लगी, मेरे हस्बैंड भी साथ थे। फिर वो नीचे तक ऊपर तक मुझे छोड़ने आए, लिफ्ट में भी खुशबू आई हलवे की। फिर ऐसे ऐसे करते जहाँ तक वो छोड़ के गए पूरे उसमें खुशबू आई। तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि अगर तुझे हलवा मिला तो वहाँ पे समझो वहाँ वाला यहाँ पे हमें आ गया। तो मैंने कहा वो तो हलवा तो नाइन्टी मतलब ninety five percent ninety nine percent हर जगह मिलता है, तो खुशबू तो बहुत आ रही है। उसके बाद हम बैठ गए, अ, मैं उबर में बैठ गई, ऑटो में बैठ गई, ऑटो में बैठ गई। पर मु- मैं मुझे लगा कि मेरे घर से पता नहीं वडगांव शेरी बहुत दो, दो घंटे होंगे, ढाई घंटे होंगे, मुझे पुणे के कोई रास्ते। तो मैं बैठ थोड़ी उदास थी, थोड़ा थोड़ी देर तो थोड़ी सी आग आ गई, थोड़ी सी आँख लग गई। जैसे आँख लगी और ये मैंने सोचा अभी कि अभी दो ढाई घंटे है, नाम से ऐसे लग रहा था वड़गांव शेरी दूर है। तो एकदम से झोंका आया जैसे मेरे मुँह पे किसी ने फूल मारा है या कोई कपड़ा मारा है, और इतनी तेज फ्रेग्रेंस आई। मैं उठ गई, मैंने कहा हाँ, एकदम से उठ गई, ये खुशबू कहाँ से आई। तो मैंने ऑटो वाले को बोला एकदम से नींद में से ही, अरे भैया आ गया क्या? तो उसने बोला हाँ आ गया, बस 500 मीटर की दूरी पर है। तो मैंने कहा अच्छा अच्छा, फिर इन्होंने बाहर ना गुलाब या कुछ लगाए होंगे, आ गया तो। उसके बाद अ, पूरा ऑटो फ्रेगनेंस से भर गया। मुझे पता नहीं क्या हो गया, मैंने ऑटो वाले को भी बोला चल तेरा देख ऑटो पूरा खुशबू से भर गया, आजा अंदर माथा टेक, भगवान आए हुए हैं। फिर हम अंदर गए, वहाँ पर माथा टेका और फिर ये जो है अ, गए, माथा टेका, ये किया। तो सबसे पहले मैं से चाय प्रसाद आता है, उस दिन सबसे पहले मेरे पास हलवे में चाय प्रसाद भी बाद में आया, हलवे प्लेट में हलवा प्रसाद आया। मेरे आँखों में आँसू आ गए, गुरुजी आपने हलवा आते ही दे दिया। रात को मैं कह रही थी मुझे गुरुजी के यहाँ हलवा प्रसाद खाना है, हलवा प्रसाद खाना है, तो आते ही हलवा प्रसाद दे दी, कह दिया। और फिर उसके बाद एक लॉयर आंटी, बाद में सत्संग शुरू हुआ तो सत्संग सुना रही थी, देखो कितना सिंपल और आंटी ने कितना अच्छा किया हुआ है, ज्यादा फूल नहीं लगाए हुए, फूल लगाओ तो ज्यादा हमें अ, संभालने पड़ते हैं। तो ऐसे ऐसे सत्संग सुना रही थी, या फूल के बिना भी इतनी खुशबू मेरे ऑटो में पड़ गई। तो मैंने उनका फिर उनसे माइक लिया थोड़ी सत्संग के बाद, मैंने कहा चलो मैं सत्संग सुनाती हूँ। फिर मैंने मतलब वही फ्रेगनेंस वाला सत्संग सुनाया कि कैसे कैसे अ, गुरु जी ने पूरा ऑटो फ्रेगनेंस से भर दिया। तो मन से याद करें, मन भी वही दे, वही वही देते हैं। तो गुरु जी हर जगह खुशबू से भर देते हैं। और जय गुरु जी के अंकल।
जय गुरु जी मधु, मधु आंटी।
जी अंकल। हाँ जी।
गुरु जी महाराज भगवान भाव के भूखे हैं, गुरु जी महाराज भाव के भूखे हैं। जिस भाव से इतने प्यारे भोलेपन से आपने अपने संस्मरण सुनाए हैं, गुरु जी महाराज की ब्लेसिंग बताई हैं, हम लोग गुरु परिवार निहाल हो गए। गुरु महाराज की कृपा हम सब पर बने रहे।
हाँ जी अंकल।
जी, इसके साथ ही हम सब अब।
हाँ जी।